हेलो, नमस्कार, जय हिंद। supreme court की संवैधानिक पीठ ने सर्वसम्मति से इलेक्ट्रो, electoral bond अर्थात चुनावी बांड को रद्द कर दिया है। लेकिन ये electoral bond क्या होता है अर्थात चुनावी बांड क्या होता है, ये इसे supreme court ने क्यों रद्द किया है, इसके बारे में क्या महत्वपूर्ण तथ्य है, ये किस लिए यूज होता है इत्यादि सब कुछ जानकारी इस Video में हम देंगे। तो <clears throat> बने रहे Video में, Video को पूरा देखें तथा Video को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video समय समय से आपको मिलती रहे। देखते हैं आगे Video में क्या है। देखिए, electoral bond, electoral bond या चुनावी बांड इसे कहते हैं, electoral bond या चुनावी बांड। इसकी घोषणा 2017 में की गई थी। नरेंद्र मोदी की सरकार ने 2017 में इसकी घोषणा की थी electoral bond की, जो लागू होगा 29 जनवरी 2018 से। एक वित्तीय विधेयक के तौर पर इसे एक्ट का रूप दिया गया और 29 जनवरी 2018 से इसको लागू कर दिया गया। राजनीतिक दलों को चंदा देने के लिए एक वित्तीय जरिया है। इसके द्वारा राजनीतिक दलों को यानी कि पॉलिटिकल पार्टियों को चंदा दिया जाता है electoral bond के द्वारा। ये एसबीआई से खरीदा जाता है और एसबीआई से खरीदकर राजनीतिक दलों को, किसी भी पार्टी को, अपने पसंद के किसी भी पार्टी को चंदा के रूप में दे दिया जाता है। ये एक वचन पत्र की तरह होता है, वचन की पत्र की तरह। वचन पत्र का मतलब कि उसमें वचन लिखा रहता है कि आपने इतने रुपया, इतना करोड़, इतना लाख है, जो कुछ भी जितना आपने दिया है उतने रुपये आपने उस पार्टी को अनुदान किया है। तो ये एक वचन पत्र की तरफ होता है। जिस प्रकार से नोट्स क्या होता है, जिस प्रकार से लीगल टेंडर नोट जो होता है आरबीआई जो जारी करता है वो क्या है, आरबीआई एक वचन देता है कि हम, हम आपको इतने रुपए का, 2000 रुपए का अमाउंट की, के लिए मैं वचन देता हूँ। उसी प्रकार से ये भी एक क्या है, वचन पत्र है। वचन पत्र है यानी कि electoral bond क्या है, एक वचन पत्र है। एक वचन पत्र है जो ये वचन देता है कि उस राजनीतिक पार्टी को, उस पार्टी को इतना रुपया का अनुदान किया जा रहा है। भारत का कोई भी नागरिक अथवा कंपनी अथवा संघ या तो कोई भी एसबीआई की शाखाओं से खरीद सकता है इसे। स्टेट बैंक, स्टेट बैंक की, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की निर्धारित शाखाओं से इसको कोई भी व्यक्ति अथवा कंपनी या संघ या कोई भी खरीद सकता है और खरीद कर अपनी पसंद के अनुसार किसी भी राजनीतिक पार्टी को दान कर सकता है। नाम नहीं बताया जाएगा, यानी कि इसमें यह भी कंडीशन है कि अगर आप electoral bond खरीदते हैं और आप जो है कि किसी राजनीतिक पार्टी को दे देते हैं, पहले क्या करेंगे, आप एसबीआई की किसी ब्रांच से, अधिकृत ब्रांच से जाएंगे, electoral bond खरीदेंगे, चाहे जितना का इच्छा करेगा उतना का electoral bond खरीदेंगे। वो बांड एक वचन पत्र होगा, एक पत्र मिल जाएगा आपको, एक बांड मिल जाएगा। उस बांड को ले जाकर किसी भी राजनीतिक पार्टी को जिसका आपका मन करेगा अनुदान देने का, उसे दे देंगे, उस पार्टी को दे देंगे। और ये आपका नाम जो है कि नहीं बताया जाएगा, ये गुप्त रखा जाएगा। तथा वो पार्टी जब वो वचन, वो पत्र ले लेगी, यानी कि electoral bond जब वो पार्टी ले लेगी तो वो जाकर अपना भुगतान करा लेगी और जाकर उसे कैश में कन्वर्ट करा लेगी अपने अधिकृत अकाउंट से। और अधिकृत अकाउंट से जब कैश में कन्वर्ट कराने की सबसे महत्वपूर्ण बात तो यही थी, इसी पर विवाद था कि सबसे महत्वपूर्ण बात इसी पर विवाद था कि जब वो कैश में कराने जाएगी तो उसको उस बांड ने किसने दिया है, उस बांड को किसने दिया है, ये बताना अनिवार्य नहीं होगा। खरीद का तथा बैंक को भी ये बताना अनिवार्य नहीं होगा कि बांड किसने किस किस लिमिट तक खरीदा है। यही चीज़ जो है कि विवाद का कारण बनी थी। ये एक हज़ार, दस हज़ार रुपये, एक हज़ार रुपये, दस हज़ार रुपये, एक लाख रुपये, दस लाख रुपये, एक करोड़ रुपए इनके गुणांक में होता है। इनमें इनके फॉर्म में ये हो, ये होता है electoral bond. इस आधार पर इन्हें खरीदा जा सकता है, इतने रुपए के गुणांक में से खरीदा जा सकता है। Supreme court में सुनवाई जो है 31 अक्टूबर 2023 से 2 नवंबर 2023 तक इसकी सुनवाई चली supreme court में। उसके बाद 2 नवंबर को supreme court ने इसका फैसला रिजर्व कर लिया। उसके बाद अब फैसला आया है। इसमें पाँच जजों की बेंच ने, जिसे संवैधानिक पीठ बोलते हैं, पाँच जजों की बेंच को संवैधानिक पीठ बोलते हैं, तो संवैधानिक पीठ ने पाँच जजों की बेंच ने इस पर फैसला सुनाया है, जिसमें जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ चंद्रचूड़ यानी कि CJI, chief justice of India यानी कि भारत के मुख्य न्यायाधीश थे, justice Rajiv Khanna, justice B R Bommai, justice Baby Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा। ये पाँच जजेस की, ये पाँच जस्टिस की बेंच ने, संवैधानिक पीठ ने इस फैसले की सुनवाई की है। ये चुनावी बांड जो है, इस चुनावी बांड को supreme court ने असंवैधानिक घोषित कर दिया है। इसकी अवधि पंद्रह दिनों की होती थी, अब नहीं होगी, अब तो इसे कैंसिल कर दिया, असंवैधानिक करार दिया है। इसकी अवधि पंद्रह दिनों की होती थी, यानी कि जब आप एसबीआई के किसी ब्रांच से उसे खरीद लेंगे तो पंद्रह दिनों के अंदर आप किसी पार्टी को अनुदान कर देंगे। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम के तहत पंजीकृत राजनीतिक दलों को दान किया जाता था ये जनप्रतिनिधित्व के अधिनियम के तहत, जिन्होंने ऐसे आप इसे दान करने के लिए ऐसी पार्टी, किसी भी पार्टी को दान कर सकते हैं जो इसके तहत जनप्रतिनिधित्व तक के तहत अधिकृत हो। पार्टी अधिकृत कौन होती है? ऐसी पार्टी जो पिछले लोकसभा चुनाव में अथवा विधानसभा चुनाव में कम से कम एक परसेंट वोट प्राप्त कर ली हो। ऐसी पार्टी जो पिछले लोकसभा के चुनाव में अथवा किसी विधानसभा के चुनाव में कम से कम एक परसेंट वोट प्राप्त कर ली हो, वो लोक जनप्रतिनिधित्व अधिनियम या लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम में पंजीकृत हो जाती हैं। और जब पंजीकृत होते उसको ये electoral bond दिया जा सकता है, उसको चंदा दिया जा सकता है। आम बोलचाल की भाषा में इसी को चंदा बोलते हैं कि पार्टियों को चंदा दिया जा रहा है।
रद्द का रद्द का कारण क्या था, इसे क्यों रद्द किया गया? क्योंकि ये सूचना का अधिकार का उल्लंघन करता था। हमने बताया कि ये बांड जो है किसने खरीदा है इसकी सूचना गुप्त रखी जाती थी, नहीं बताया जाता था, तथा जब बांड का भुगतान पार्टी कराती थी तो वो भी नहीं बताती थी और बता देने के लिए अधिकृत नहीं थी कि कौन इसे दिया है, उसको वो धन कहाँ से प्राप्त हुआ है, यानी कि वो electoral bond जो चुनावी बांड है उसे कहाँ से प्राप्त हुआ है वो भी नहीं बताने के लिए अधिकृत थी, तथा बैंक भी बनाने बताने के लिए अधिकृत नहीं था कि वो किसको किसको बेचा है बांड। इसलिए जब इसलिए आरटीआई के दायरे में नहीं आता था, राइट टू इंफॉर्मेशन के दायरे में से बाहर कर दिया गया था इसको, तो सूचना का अधिकार का उल्लंघन करता था ये, और क्योंकि सूचना का अधिकार का उल्लंघन करता था इसलिए इसे असंवैधानिक करार घोषित कर दिया गया है। अभिव्यक्ति की आज़ादी का भी उल्लंघन करता आर्ट आर्टिकल 19 1 ए, यानी कि विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। तो विचार और अभिव्यक्ति, इसमें अभिव्यक्ति, ये राइट टू इंफॉर्मेशन क्या अभिव्यक्ति की आज़ादी में ही आ जाता है राइट टू इंफॉर्मेशन, यानी कि जानने का अधिकार, किसी चीज़ को जानने का अधिकार राइट टू इंफॉर्मेशन अभिव्यक्ति की आज़ादी में आता है, जो संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए में आता है। तो संविधान के अनुच्छेद इक्कीस एक में यानी कि अभिव्यक्ति की आज़ादी जो है इसका भी उल्लंघन करता था, यानी कि जानने का अधिकार नहीं था, बताया नहीं जाता था, तो इसका भी उल्लंघन करता था। supreme court ने कहा है कि सरकार से पूछना जनता का अधिकार है, सरकार से पूछना और इसकी जानकारी लेना जनता का अधिकार है, इसे इसको छुपाया नहीं जा सकता है, छुपा कर रखा नहीं जा सकता है। इसलिए ये दोनों का उल्लंघन कर रहा है, सूचना का अधिकार का भी उल्लंघन कर रहा है और अभिव्यक्ति की आज़ादी का उल्लंघन कर रहा है, इसलिए यह संवैधानिक नहीं है या असंवैधानिक है, इसलिए इसे कैंसिल किया जाता है। तो उसने supreme court ने इसे कैंसिल कर दिया है। सर्वसम्मति से फैसला मिला है, पांच जजों की संवैधानिक पीठ ने जो फैसला दिया है सर्वसम्मति से दिया है, यानी कि सभी लोग जज मिलकर दिए हैं। डाटा साझा करने का आदेश, देखिए supreme court ने आदेश दिया है कि चुनावी बांड को तुरंत रोकने का आदेश दे दिया है। supreme court ने चुनावी बांड को तुरंत रोकने का आदेश दिया है कि अब कोई चुनावी बांड जारी नहीं होगा इस प्रकार से, तथा एसबीआई अब तक किए गए सभी चुनावी बांड का विवरण 31 मार्च तक, 31 मार्च 31 मार्च तक उपलब्ध कराएगा। supreme court ने आदेश दिया है एसबीआई को, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को supreme court ने आदेश दिया है कि 31 मार्च तक, 31 मार्च तक जितने भी चुनावी बांड जारी हुए हैं इसकी सूचना उपलब्ध कराना होगा किसको? चुनाव आयोग को कराना होगा। यानी कि एसबीआई जो है, जितने भी बांड जारी हुए उसकी सूचना 31 मार्च से पहले तक चुनाव आयोग को उपलब्ध करा देगा। और चुनाव आयोग क्या करेगा? 13 अप्रैल तक, चुनाव आयोग 13 अप्रैल तक अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इसकी जानकारी साझा करेगा, पब्लिश करेगा, जो सबके सामने उपस्थित होगा ये जानकारी। तो इस प्रकार से आपको जानकारी इसकी मिल पाएगी, यानी कि electoral bond, जिसे चुनावी बांड या आम आम बोलचाल की भाषा में चंदा बोलते हैं, तो इसकी जानकारी आपको चुनाव आयोग की वेबसाइट इलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर 13 अप्रैल तक मिल जाएगी आपको। तो <clears throat> ये संवैधानिक फैसला है, एक बहुत बड़ा फैसला है, जो है कि supreme court की तरफ से इस प्रकार का एक संवैधानिक फैसला है और एक बहुत बड़ा फैसला है, इंपॉर्टेंट फैसला है, इसलिए चर्चा में है। तो इसको आप जान, मुझे लगता है कि अब तक ये समझ गए होंगे कि क्या होता है इलेक्ट्रॉनिक बांड और क्या होता है चुनावी बांड, दोनों एक ही बात है। इसी को आम बोलचाल की भाषा में चंदा कहते हैं कि पार्टियों को चंदा दिया जा रहा है। अभी के लिए इतना ही। Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे इस प्रकार के इन्फॉर्मेटिव Video समय समय से आपको मिलती रहे। धन्यवाद।